वेस्ट एंडीज में तेज बारिस बनी टीम इंडिया और उस्टेलिया मुकाबले के बीच विलन सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें तो चलिए वीडियो को सुरू करते हैं टीम इंडिया और उस्टेलिया के बेच अज सूपर एट का आखरी मुकाबला खेला जाना है आपको बता दे कि इस मुकाबले में भारतिय टीम के निगाहे औस्टेलिया को मात देने पटी की होगी भारतिय टीम इस मुकाबले में औस्टेलिया को हरा कर छे आंग का हसिल कर सीधा सेमिफाइनल में कौलिफाई कर जाएगी अगर टीम इंडिया इस मुकाबले में जीत जती है तो उस्टेलिया ही टीम का सफर सेंफाइनल से पहले ही खत्म हो जाएगा हाला कि इस मुकाबले से पहले एक बड़ी टिंसन आ गई है और ये टिंसन मौसम की है दरसल आपको बता दे कि भारत और उस्टेलिया के बीच ये मुकाबला सेंट लूसिया के ग्रोस आइलेट मैदान पर खेला जाना है मगर आज सुबह से ही यहां तेज बारिस हो रही है और अनमान लगाया जा रहा है कि ये बारिस रात 9 बजे तक चलेगी अगर 9 बजे तक बारिस होती है तो फिर दोनों टीमों के बीच फैंस को 20-20 ओबर का मैज देखने को नहीं मिलेगा फिर क्यूरेटर को इस मैदान को खेलने लायक बनाने के लिए कुछ घंटों का वक्त लगेगा जिससे भारत और उस्टेलिया के बीच आज हमी 10-10 ओबर का मैज देखने को मिल सकता है सेंट लूसिया में फिलाल तेज बारी सो रही है और आज फैंस का मजा भी किरकिरा होता हुआ न जरा सकता है दोस्तों आप भी दुआ किजिए कि भारत और उस्टेलिया के बीच आज कम से कम दद्दस ओबर का मैज देखने को मिले फिलाल इस वीडियो में इतना ही मिलते हैं आपसे अगले वीडियो के साथ तब तक के लिए नमस्कार